गूगल सर्च में जो हमारे देवी ढू का मंदिर है, माता देवी माता का मंदिर Jhandi Dhar के नाम से जाना जाता है। आप गूगल में सर्च करके भी देख सकते हैं। घंटियां चढ़ाई हुई हैं और ये है वो जो शिला, इसी शिला के नीचे माता रानी अपना वास करती हैं। उसमें ऊपर त्रिशूल लगा हुआ है, आप दर्शन कर सकते हैं। इसी शिला के सबसे ज़्यादा मान्यता है। प्यार भरा पैलाग और छोटों को मेरा ढेर सारा आशीर्वाद और आप सभी को न पंच नवरात्रि की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं और माता रानी का आशीर्वाद आप सब पर बने रहे। और आज हम आए हैं अपने गांव Kunshyari में और आज हम जा रहे हैं अपने गांव के मंदिर में। माता रानी का मंदिर है देवी ढुआ और वहाँ बहुत बड़ी जो एक पत्थर है और शिला है, उसी को हमारे वहाँ ढूंग बोलते हैं। तो उसी पत्थर के नीचे माता रानी का मंदिर बना हुआ है और आपको हम ले जाएंगे माता रानी के दर्शन करने। और ये सुंदर पहाड़ों के बीच में बसा हुआ है हमारा जो प्यारा सा गांव है। और ये है सीधे सामने जो हमारे पड़ोसी का, और उसके बगल में ही है चमीनी गांव और नीचे हमारा गांव है Kunshyari. आप देख सकते हैं Kunshyari गांव हमारा जो थोड़ा नीचे पड़ जाता है तो यहाँ से दिखता नहीं है और सुंदर से पहाड़ों के बीच में बसा हुआ है हमारा गांव। और आपको हम यहीं से सीधे ले चलते हैं मंदिर में, आपको कराएंगे माता रानी के मंदिर के दर्शन। बस से दिखता नहीं है और सुंदर से पहाड़ों के बीच में बसा हुआ है हमारा गांव। और आपको हम यहीं से सीधे ले चलते हैं मंदिर में, आपको कराएंगे माता रानी के मंदिर के दर्शन। हेलो दोस्तों, तो हम जा रहे हैं ऊपर को और यहाँ पे बहुत चढ़ाई लगती है, तो आप बने रहना हमारे साथ लास्ट तक और आपको सीधे माता रानी के दर्शन कराएंगे। और ये है यहाँ का सुंदर सा नज़ारा, पेड़ों में लूट लगे हुए हैं घास के। ये जो घास है इसको सुखा के फिर हमारे वहाँ ऐसे रखा जाता है। पेड़ों में ही इसके लूट लगाए जाते हैं, जो कि हम सर्दी में इसको, जब हरी घास नहीं होती तो तब हम इसको यूज़ करते हैं, गाय भैंसों को खिलाते हैं। और इसमें पानी भी नहीं लग सकता है, इसी वजह से इनको पेड़ों में लगाया जाता है, जो कि पानी के साइड से निखर जाएगा। और इसका जो सिरा है ऐसे बांधा जाता है, इससे एक तो घास गिरती नहीं है, दूसरा पानी नहीं लग जाता है इसके अंदर, वो नीचे को निखर जाता है। तो दोस्तों हम जा रहे हैं सीधे मंदिर को, गोलजू देवता के दर्शन होंगे और इसीलिए इसे देवभूमि कहा जाता है, क्योंकि यहाँ जगह जगह पर मंदिर बने हुए हैं। और यहाँ सरजू आए हैं यहाँ पर लग रहा है भोग और यहाँ पर भी एक छोटी सी धूनी। और ये हैं गोलजू देवता। जय हो गोलजू देवता, जय हो जय हो। यहाँ आज भोग लग रहा है और यहाँ है, हाँ दिन में यहाँ भोग लग रहा है, पोए पकेंगे और शाम को गांव में फिर जागरी लगेगी।
शाम को जागरी होगी।
हाँ ये कऊ देवता का मंदिर है। तो दोस्तों हमारे यहाँ आपको गोलजू देवता के दर्शन जगह जगह पे मिल जाएंगे, इसीलिए इसी को देवभूमि उत्तराखंड कहा जाता है। और आप भी कीजिए गोलजू देवता के दर्शन। और यहाँ पे ये पत्ते में उनको भोग लगाया गया है तिमिल के पत्तों में। और ये जो तिमिल के पत्ते होते हैं हमारे, इसको चांदी के बर्तन के समान माना जाता है, इसीलिए हमारे गांव में हमेशा इसी में भोग लगा दे भोग लगाया जाता है। जय हो। और ये पत्तों में ही प्रसाद दिया जाता है। इसमें चिमटा होता है और ये उन्हीं का हथियार होते हैं चिमटे नारसिंह देवता के, जो गोलजू के साथ रहते हैं। गोलजू देवता, नारसिंह देवता और देवी, गढ़देवी और कऊ देवता, इन पांचों का समेण होता है। हे भगवान। और यहाँ पे भोग तैयार किया जा रहा है। यहाँ पक रहे हैं पुए। यहाँ ससुर जी आए हैं पुआ पकाने। हाँ ऐसे ही हमारे वहाँ भोग बनाया जाता है।
मोबाइल बंद कर दो। देख
यहाँ पे बना रहे हैं सरजू पुए। ये लकड़ी का चूल्हा लगा रखा है, इसी के ऊपर बना रहे हैं और इसमें पुए डाल रखे हैं। और ये जो पुए के लिए बैटर बनता है, क्या क्या मिक्स किया है इसमें बता दो जरा।
ये गुड़
इसमें गुड़ है और आटा।
गुड़, हाँ गुड़ और आटे को घोल के बनाया जाता है, उसी के पुए बनाए जाते हैं और उसी का भोग लगाया जाता है।
गुड़ गुड़ आटा।
हाँ और उसी के भी साई भी बनाते हैं,
हाँ साई भी बनती है।
हाँ लास्ट में बनेगी सारी।
लास्ट में साई भी बनती है। इसी का भोग लगता है, इसी का प्रसाद सभी को बांट का वितरण किया जाता है प्रसाद का। चलो फिर और जो हम
हाँ ठीक है, चलो ठीक है, आराम से।
हाँ
ठीक है, बढ़िया, आराम से जाना। हाँ
हाँ जय हो गोलजू देवता। गोलजू देवता का टीका लग रहा है। जय माता रानी की, जय माता रानी की। दोस्तों ये हो रही है यहाँ पर हरी हरी घास। और
पहले घास के लिए कहाँ कहाँ जाते थे,
फिर आज इधर घा घा हरो
आप जानवर कम हो गए।
घास ही घास।
बाहर रहने के लक्षण ना, घर बार छोड़ कर के बाहर रहते हैं, फिर पहाड़ में आकर के सांस फूलता है ना, चढ़ नहीं पाते हैं।
हाँ चढ़ नहीं पाते हैं।
कभी जो है लकड़ी की गठड़ी लेके जाते थे, आज ये हालत हो रही है।
बहुत खड़ी चढ़ाई है,
बहुत खड़ी चढ़ाई है,
घना जंगल है।
खूबसूरत सी वादियाँ हैं, हरे भरे पहाड़ और बहुत ही सुंदर लग रहा है। यहाँ से मन को शांति मिल रही है। आप लोग भी आइए कभी हमारे गांव और हमारे वहाँ माता रानी के दर्शन कीजिएगा। यहाँ से आवाज़ तो कम आएगी, सांसों की आवाज़ ज़्यादा आएगी क्योंकि बहुत सांस फूल रहा है चढ़ाई में। जय माता दी,
जय माता दी। बोलो सच्चे दरबार की
जय।
हो राम। सांस फूल रहा है।
यहाँ से दिख रहा है हमारा आधा गांव, थोड़े से घर दिख रहे हैं और सारा गांव नीचे को है, आधा इधर को है, आधा उधर को। और यहाँ से पूरे पड़ोसी गांव और पूरा इलाका दिखता है। जो जाली मासी वो क्या है पीछे,
सगनेटी,
ये सगनेटी गांव और पूरा ईड़ा बारखम जो उधर का इलाका है पूरा। एक ऊपर दूर गांव दिख रहा है वो भी है, नीचे है पेंजर पैठानी वाली, और उसके पार वाले जो गांव दिख रहे हैं वो दिख रहे हैं दौला पाली अमेरिका।
उसके पार दौलापाली अमेरिका, उधर को ऊपर उधर साइड में जो मैदान में दिख रहा है सुरई खेत,
हाँ मैदान वहाँ से दिख रहा है सुरई खेत। और हमारे यहाँ भी पड़ता है अमेरिका, ये वैसे में ही नहीं है, हमारे वहाँ भी है एक अमेरिका। और ये है हमारे, ये चमीनी खलना वालों के घर दिख रहे हैं।
वो वो मकान उनका है जिनका लड़की लड़की जो है पीसीएस में निकली है।
हाँ ये वाला घर उन्हीं का है जिनकी लड़की अभी पीसीएस अधिकारी बनी है।
ये वाला बीच वाला
हाँ और हम सीधे हैं, आपको भी ले चलते हैं। और हम अपने जोरों शोरों से लगे हुए हैं चढ़ाई चढ़ने में, पर बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि मौसम आजकल बहुत अच्छा हो गया है। पहाड़ों में ठंड लगने लगी है। परसों जब बारिश हुई थी तो स्वेटर निकल गए थे और आज अभी जब चढ़ाई चढ़ रहे हैं तो अच्छा लग रहा है, पसीना आने लग गया है चढ़ाई में चढ़ते चढ़ते। तो बहुत अच्छा मौसम हो रहा है पहाड़ों का। आप लोग भी आइए अपने पहाड़, अपने गांव। और लोग तो देश विदेश से घूमने आते हैं, कितना खर्चा करके आते हैं लोग, विदेशों से वीज़ा लेके आते हैं। अपने शहर, अपने उत्तराखंड ज़रूर घूमने आए और सबको अपने गांव के दर्शन कराएं, अपने इलाके के और अपने जो देवभूमि उत्तराखंड है उसमें अपना देश विदेश में भी उसको दिखाने में, उसको आगे पहुंचाने में अपना सहयोग दें और वीडियो को आगे तक शेयर करें और लाइक करें। जो भी गांव वाले देख रहे हैं एक बार कमेंट ज़रूर करें, जय माता दी ज़रूर लिखें, जय माता दी का जयकारा। आपको अच्छी नहीं लग रही वो भी बताएं, कुछ कमियां होती हैं
ताकि हम सुधार करें।
ताकि हम सुधार करें और हमें आगे हमारे गांव को, हमारे इलाके को, हमारे देवभूमि उत्तराखंड को आगे पहुंचाने में हमारा सहयोग करें और हमारा मार्गदर्शन करें। कितनी छोटी मोटी त्रुटियां हो जाती हैं, गलतियां हो जाती हैं, बोलने में भी बहुत सारी गलतियां होती हैं, तो आप हमें बता सकते हैं। और वीडियो जो लोग भी देखते हैं उनके लिए उनको बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से उनका आभार।
हम पहुंच गए खामकण।
और हम पहुंच गए थमकण। जैसे हाँ, गांव में गाय रहती थी तो चारा करती थी, पानी पीते थे,
ग्वाला आते थे हम,
ग्वाला आते थे। हम तो यहाँ घास के लिए आते थे जंगलों में। इतनी हरी भरी घास हो रही है आजकल जंगलों में। जो लोग भी पहले यहाँ घास काटने आए थे वो लोग देख सकते हैं और यहाँ का दर्शन कर सकते हैं थमकण के। और ऊपर से पहले से गायों को पानी पिलाने के लिए यहाँ गड्ढे बनाए जाते थे।
चश्मा टाइप के।
हाँ, ये है वो, इन्हीं में जब बरसात का पानी इकट्ठा होता था तो गाय पानी पीती थी। आजकल तो गाय भैंस भी कम हो गए हैं और बाघ का आतंक हो गया, तेंदुआ घूमते रहते हैं दिन दोपहर गांव में। सभी लोगों ने इसीलिए कारोबार सब कुछ ऐसे कम हो गया है, क्योंकि गांव में सुअरों का आतंक, बंदरों का आतंक, वो तो अंदर से दरवाज़ा खोल के रोटी तक ले जा रहे हैं। इसी वजह से गांव थोड़ा बंजर हो गए हैं और तेंदुए के आतंक की वजह से गाय भैंस भी कम हो गए हैं। तो देखिए यहाँ इतना सुंदर सा नज़ारा हमारे उत्तराखंड का। तो दोस्तों हम पहुंच गए हैं थमकण। घास काटने के लिए बैठा करते थे पहले। यहाँ पे जो घर से रोटी खाते खाते आता था और वो लोग यहाँ पे अपनी रोटी को पूरा खा लेते थे यहीं से, फिर हम जाते थे घास काटने के लिए। ये है पारभ्यो और ये ऊपर को देवी मंदिर को रास्ता। साहब जी लाठी टेक के जा रहे हैं। ये है पारभ्यो और वो नीचे को है ठुलगाधर भ्यो। सामने दिख रहा है नैला मवड़ा और चिन्या नौला। और यहाँ जो भी आजकल बाहर गए हैं वो लोग देख सकते हैं कितनी घास हो रही है हमारे कुंसारी में। गए हमारे कुंसारी में घास ही घास हो गई, गाय भैंस कम हो गई।
तो यार आपको माता रानी दरबार में ले चलते हैं सीधे। यहाँ से नीचे से सीढ़ियाँ स्टार्ट होगी और बहुत सारे कुमर लग रहे हैं। कुमर हमारे वहाँ उसे बोला जाता है जो घास में कांटे होते हैं। ये वाला जो कांटा होता है ये चुभता है। और ये है माता रानी के दरबार में जाने के लिए सुंदर सी सीढ़ियाँ इन पहाड़ों के बीच में। और इतनी खड़ी चढ़ाई।
यहाँ से व्यू।
हाँ और यहाँ से हम आपको दिखाएंगे सुंदर सा नज़ारा, सुंदर सा व्यू। रिकोली गांव,
रिखोली के ऊपर खटगुली, फिर झलोड़ी, सोखला, सोखला के ऊपर चिड़िया नाला, बिरला स्कूल।
खड़गोली, जलोड़ी, सोखला, चिड़ियानोला,
उधर हो गया नैल, नैल, नैल के उधर मावड़ा।
मावड़ा, मावड़ा।
ये हो गया धारी, धारी के उधर कारचुली के कोई एक आध गाँव।
यहाँ से जय माता दी, जय माता दी, आओ आने जाने वालों को तुम मत देखो अपने पाँव के छालों को। चलो बुलावा आया है, माता ने बुलाया है। आंवले का पेड़, आंवले इसमें अभी हुए नहीं हैं, नहीं क्योंकि जंगल में बंदर रहते हैं, आंवले भी होने रखे हैं। यह है रास्ता, पूरे कांटेदार घास से भरी हुई और नीचे को है पूरा पहाड़, देख सकते हैं आप लोग। इन्हीं पहाड़ों में हम घास काटते थे। आजकल जो गाय भैंस कम रखने की वजह से घास ज़्यादा है और पूरी घास ही घास हो रही है। माता रानी हमें यहीं से माता रानी के दर्शन होने लगे हैं। उस जो पहाड़ी है, इतनी बड़ी जो पत्थर है, जो शिला है, उस शिले के हमको दर्शन हो गए। ये माता रानी का पत्थर है, इसी पत्थर के नीचे माता रानी वास करती हैं और वहाँ पे माता रानी का पत्थर के नीचे ही मंदिर बना हुआ है। यहाँ अभी काफ़ी सालों से नवरात्रियाँ नहीं हो रखी हैं, नहीं तो इस जो असोज की नवरात्रियाँ होती है अश्विन की, उस नवरात्रि में यहाँ नवरात्रि किए जाते थे और कितने दूर दूर से लोग यहाँ दर्शन करने आते थे।
बहुत दूर दूर से आते हैं, द्वारहाट से इधर पूरे जाली मासी, इधर चिन्या नौला जो इधर ताड़ीखेत ब्लॉक के गांव हैं, सारे गांव यहाँ दर्शन करने आते थे। माता रानी के दर्शन कराएंगे और आप दर्शन कर सकते हैं। ये है इतनी बड़ी शिला, जो शिला के नीचे ही माता रानी वास करती थी पहले से। जो यहीं पर खोल दो चप्पल, हाँ आप यहीं पर हो। और ये है भंडार खाना, भंडार गृह। और यहाँ पे है जय हो, जय श्री राम, जय श्री राम। यहाँ पे पूरा शिव परिवार, हनुमान जी और
राम दरबार
राम दरबार, कृष्ण कन्हैया, श्री नारायण, और यहीं पे सबका दरबार बना हुआ है। और यहीं से साहब जी तो अंदर नहीं आएंगे, मैं जाऊंगी और दिया बत्ती करके आते हैं, क्योंकि हमारे वहाँ जिसने मुंडन किया होता है, हमारी जो बूढ़ सास थी हमारे परिवार की, उनका स्वर्गवास हुआ था, तो उसमें जो भी इन भाई मतलब भाइयों ने जिन्होंने मुंडन किया होता है वो लोग मंदिरों में नहीं जाते हैं, मंदिरों के बाहर जाते हैं, मंदिर प्रांगण मंदिर मूर्ति पर नहीं लगते हैं। हम लोग लग सकते हैं, हम वहाँ दिया बत्ती कर सकते हैं, वो लोग पूजा नहीं कर सकते हैं, इसलिए बैठे रहेंगे। ये मेरा साथ देने आए थे, इधर को देखो,
बाघ ले जाएगा करके।
नहीं तो यहाँ जंगल में अकेले आने में तेंदुए का बहुत खतरा रहता है, बाघ भी ले जा सकता है मुझे। तो मैं चलती हूँ मंदिर में और आपको दर्शन कराते हैं। तो यार दोस्तों हम चलते हैं सीधे माता रानी के दरबार में। जय शिव शंभू, हर हर महादेव, हर हर महादेव। और यहाँ पे है महादेव का दरबार, शिव शंभू का दरबार और माता गौरा। जय हर हर महादेव, जय माता रानी, जय माता रानी। ये है नंदी महाराज, ये है उनकी सवारी, शेर सिंह की सवारी। और हम चलते हैं पहले यहाँ दर्शन करते हैं। और यहाँ पे घंटियाँ चढ़ाई हुई हैं। और ये है वो जो शिला, इसी शिला के नीचे माता रानी अपना वास करती हैं। उसमें ऊपर त्रिशूल लगा हुआ है, आप दर्शन कर सकते हैं। इसी शिला के सबसे ज़्यादा मान्यता है और माता रानी का आशीर्वाद और माता रानी का दरबार ये है। तो हम इस इतनी बड़ी शिला है, शिला पर ही माता रानी का दरबार बना है। ये पत्थर इतना आधा नीचे को है और आधा यहाँ से। जय माता दी, जय माता दी।
और ये है माता रानी का दरबार। और ये यहाँ ऊपर देख सकते हैं आप, ये बीच शिला के बीचों बीच में बना हुआ है। जय माता रानी, जय माता रानी। और यहाँ भी हम बाहर से ही दिया बत्ती करके जाएंगे। यहाँ ताला लगा हुआ है। जय माता रानी। आप भी माता रानी के दर्शन कर सकते हैं। जय अम्बे जगदम्बे मात की जय। इसी में मैं लेके आई हूँ धूप बत्ती और श्रृंगार का सामान और दिया नहीं दिया हम अंदर से लेंगे। माता रानी के दरबार में जोत जलाएंगे। जय हो अम्बे जगदम्बे मात की जय। यही वो शिला है जो बहुत पाषाण शिला है। ये पत्थर है, इसी को हमारे वहाँ देवी ढूं देवी माता देवी का पत्थर माना जाता है। इसी पत्थर की यहाँ पहले से पूजा होती थी और फिर ये मंदिर जो यहाँ मंदिर बना है, ये हमारे गांव वासियों ने, सारे ग्राम वासियों ने इसका निर्माण किया था। और पहले से यहीं इसी जो ये लिंग बने हुए हैं, ये लिंगों की यहाँ पूजा की जाती थी, इसी पत्थर की पूजा की जाती थी। और इसके अंदर बहुत बड़ी गुफा है और इस गुफा के अंदर पहले से बच्चे जाते थे, पूरे गुफा के अंदर तक बच्चे जाके आते थे और बोलते थे यहाँ पानी उनके हाथों में। अब तो यहाँ पानी कहीं दिखाई तो नहीं देता है, जहाँ तक हमारी दृष्टि जा रही है, पर हल्का गीला जैसा दिख रहा है। इसी के अंदर ये पूरा माता रानी की गुफा है और आप भी माता रानी की गुफा के अंदर दर्शन कर सकते हैं। और यही गुफा है, इसे चारों तरफ से हम माता रानी के दर्शन करेंगे। और ये है पाषाण जो पता नहीं कितने युगों से इस पत्थर की पूजा होती है। यही है माता रानी का देवी ढूंढ का जो पत्थर है, पाषाण पत्थर। इसमें से पहले से बच्चे चढ़ भी जाते थे ऊपर को। आप भी गए हो इस पत्थर में ऊपर? हाँ, माता रानी के और झंडा रोहण के लिए वहाँ पर। और वो एक खंबा भी है, शिला है माता रानी का जिसकी पूजा होती है। और पहले से शिला की पूजा होती थी, अब फिर इस यहाँ पर मंदिर का निर्माण किया गया। हमारे kunshyari के जो गांव हैं, अड़ोसी पड़ोसी गांव वालों ने भी यहाँ पे अपना अपना सहयोग दिया। और जय हो अम्बे जगदम्बे माता। और ये जो शिव दरबार है, ये जो मेरे मायके थे बसेरा के, और वो हैं चंदन आर्या जी ने ही ये शिव और पार्वती की जो मूर्ति उन्होंने इसका निर्माण किया था, उन्होंने ही इनको बनाया था अपने हाथों से। ये सीमेंट की मूर्तियां हैं और उन्होंने सीमेंट से ही अपने हाथों से इतनी अच्छी कारीगरी की है। और चंदन राम कलाकार, चंदन राम है उनका नाम, वो एक कलाकार हैं और इतनी अच्छी कला उन्होंने दिखाई। ये नंदी महाराज उन्होंने बनवाए हैं और पूरे सीमेंट के बने हुए हैं। और ये माता रानी के सवारी सिंह, ये भी पूरे सीमेंट के बने हुए हैं और इनका उन्होंने पूरे अपने हाथों से कार्य, जो ये निर्माण, जो ये मूर्तियाँ पूरी अपने हाथों से बनाई थी। महादेव, हर हर महादेव, जय माता रानी। तो यार दोस्तों, हमने माता रानी के दर्शन कर लिए हैं देवी ढूंग में, और इसी को Jhandi Dhar भी बोलते हैं। यहाँ पर बहुत ऊंची जो पहाड़ी होती है उसी को हमारे वहाँ धार बोला जाता है और इसीलिए इसको यहाँ Jhandi Dhar भी बोलते हैं। आप गूगल में सर्च करके भी देख सकते हैं। और ये Jhandi Dhar की जो वीडियो माता रानी की आएगी और आप नेट में भी सर्च कर सकते हैं, तो Jhandi Dhar के नाम से आप देख सकते हैं हमारी माता रानी के दरबार को। और इस जो विशाल जो शिला है, इस शिला के दर्शन कर सकते हैं और माता रानी का आशीर्वाद ले सकते हैं। यह है सुंदर पहाड़ों के बीच में और यहाँ सुनसान जंगल है और इस जंगल के बीच में सुंदर लगे मेरी माँ का भवन, स्वर्ग में भी तो ऐसा नजारा नहीं। तो यार दोस्तों, हम माता रानी के दर्शन करके आ, आप जाने लगे हैं सीधे घर को। और आपको हमारी माता रानी का दरबार कैसा लगा आप कमेंट कर सकते हैं, जय माता दी लिख सकते हैं और जय माता दी ज़रूर लिखें, माता रानी का जयकारा ज़रूर लगाएं। और आपको हम यहाँ से सीधे ले चलते हैं नीचे को अपने घर को। और यहाँ से है नीचे को सीढ़ियाँ, जो कि नीचे जाने में थोड़ा जिसके पैरों में दर्द है उनको परेशानी हो सकती है, और जिसके पैर अच्छे हैं तो वो फटाफट जा सकता है। सुंदर लग रहा है यार पहाड़ में नीचे को ना, तो घास ही घास
लंदो डाले ढूंढने ढूंढने थक गया लगड़ आजकल लगड़ा लगड़ा है रही
आ लगड़ा ला फिर अब तो यहाँ लकड़े लकड़ घा घा टूट भी पर डाउ मटी रही हूँ। जब तक हम यहाँ गांव में रहते थे परमानेंट, तब तक यहाँ लकड़ी का अकाल, घास का अकाल, पानी का अकाल, रोड का अकाल, लाइट का अकाल, और आज यहाँ सारी चीज़ें मौजूद हैं। और आप आज यहाँ इंसानों का अकाल पड़ गया है क्योंकि गांव सारे बंजर हो गए हैं और सारे लोग बाहर बस गए हैं सुविधाओं के अभाव में। और आजकल सारी सुविधाएं पहाड़ों में आ गई हैं और आप लोग भी आइए अपने पहाड़ घूमने, अपने पहाड़ के दर्शन करने और देश दुनिया में अपने पहाड़ को दिखाएं, हमारी वीडियो को शेयर करें। तो यार दोस्तों, हम पहुंच गए हैं आधे रास्ते में दर्शन करके नीचे को, क्योंकि यहाँ डाउन है तो नीचे को पैर में थोड़ा थर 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 काँप रहे हैं। कि ये भूमि ऐसी जिसमें अनुभव स्वर्ग के जैसा, जो भी आए भूल न पाए, जो भी आए भूल न पाए। और ये लगा रखे हैं हमारे गांव में लूटे, और ये घास को काट के सुखा के फिर ऐसे स्टोर करके रखा जाता है, जिसे हम सर्दियों में गाय भैंसों को से खिलाएंगे। और ये इतने अच्छे लगते हैं प्यारे प्यारे लुट। दोस्तों तो हम मंदिर में दर्शन करके आ गए हैं, माता रानी के दर्शन करके, और हम घर आके पी रहे हैं पहाड़ी लस्सी। घर की प्योर जो छाछ होती है उसकी बना रहे हैं आज लस्सी। हम पी रहे हैं लस्सी, आपको भी पिलाते हैं, आप भी पियो। ये है यहाँ की गाढ़ी गाढ़ी लस्सी, और ये बाल्टी में रखा है ताज़ा छाछ, और यहाँ पे रखी है पहाड़ी लौकी, और वहाँ पर रखे है पहाड़ी कद्दू, और ये है हमारी पहाड़ी छापड़ी जिसमें रोटियां रखते हैं। अभी हमने फ्रूट रखा है, और साहब जी पी रहे हैं लस्सी। कैसी हो रही है? मस्त वाली हो रही है। पहाड़ी लस्सी का आनंद लेते हुए पीती हुई पहाड़ी लस्सी। और इसी के साथ आज की जो वीडियो है इसको समाप्त करते हैं। I hope आपको अच्छी लगी होगी, माता रानी के दर्शन करके आपको अच्छा लगा होगा। और इसी के साथ आज का जो ब्लॉग है उसे समाप्त करते हैं। जय माता रानी, सब पे अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखना।